सो गाइस, ये कंप्लीट tutorial होने वाला है google slides का, जिसमें मैं आपको google slides के बारे में कंप्लीट बताने वाला हूँ कैसे आप google slides को अपने प्रोफेशनल वर्क या फिर अगर आप एक स्टूडेंट हैं तो आप अपनी प्रेजेंटेशंस बनाने के लिए यूज़ कर सकते हैं, या अगर आप प्रोफेशनली वर्क करते हैं कॉर्पोरेट में तो भी आप वहाँ पर प्रेजेंटेशंस बना सकते हैं google slides के थ्रू। चलिए अब मैं आपको google slides के बारे में बताता हूँ। सबसे पहले आपको google slides download कर लेना है प्ले स्टोर से। प्ले स्टोर पे आपको गूगल स्लाइड मिल जाएगी। उसके बाद में google slides को डाउनलोड करने के बाद में आपको क्या करना है, इसे ओपन करना है। जैसे ही आप गूगल स्लाइड को ओपन करेंगे आपके सामने ये पहला इंटरफेस ऐसा ओपन होगा। अब मैं यहाँ से आपको कंप्लीट ऑप्शंस बताऊंगा कैसे आप यूज़ करके इसे बेहतरीन ppt बना सकते हैं अपने Mobile phone का यूज़ करके। सो उसके लिए सिंपली आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पर आपको एक आइकन देखने को मिलता है, प्लस का आइकन, इस पर आप टैप करेंगे और यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, ये न्यू प्रेजेंटेशन का ऑप्शन आपको एक देखने को मिलता है, दूसरा एक चूज़ टेम्पलेट। सो अगर आप टेम्पलेट के ऑप्शन पर टैप करते हैं तो आपको कई सारे टेम्पलेट्स मिल जाएंगे अलग अलग कैटेगरीज में। तो आप इनमें से कोई भी टेम्पलेट चूज़ कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग और फिर उस टेम्पलेट को चूज़ करके यहाँ पर आप बना सकते हैं। जैसे अगर आप एजुकेशन से रिलेटेड कोई आपको ppt बनानी है तो आप एजुकेशन रिलेटेड थीम यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे जो टेम्पलेट है। ऐसे आपको कई सारे टेम्पलेट्स देखने को यहाँ से मिल जाते हैंगे। तो आप यहाँ से कोई सा भी एक रेडीमेड टेम्पलेट उठा सकते हैं और यहाँ से एक टेम्पलेट पे आप अपना काम स्टार्ट कर सकते हैं यहाँ से कोई भी टेम्पलेट चूज़ करके। और दूसरा जो ऑप्शन है वो ऑप्शन है न्यू प्रेजेंटेशन का, जिस पे आप टैप करेंगे तो यहाँ से आपको एक कंप्लीट न्यू प्रेजेंटेशन जो है वो ओपन हो जाएगी। यहाँ से ये जो स्लाइड है कम्प्लीटली न्यू स्लाइड है, ये हमारा टेम्पलेट रेडीमेड नहीं है, ये हमारा कस्टमाइजेबल टेम्पलेट है। तो आप इसे अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पर आप अलग से slides ऐड कर सकते हैं इस वाले ऑप्शन पर टैप करके। यहाँ से आप अपने स्लाइड का लेआउट सेलेक्ट करके कोई सा भी एक स्लाइड और एक्स्ट्रा इसमें ऐड ऑन कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अगर आपको कस्टमाइजेबल बनाना है तो आप इस तरीके से कस्टमाइजेबल वाले ऑप्शंस पर क्लिक करके आप अपनी कस्टमाइज भी ppt बना सकते हैं। सो ये दो ऑप्शंस हैंगे। अब मैं आपको और इसके बारे में थोड़ा डीप बताऊंगा। तो जैसे हमने चूज़ टेम्पलेट के ऑप्शन पर टैप किया, तो यहाँ से हम कोई एक जो टेम्पलेट है वो चूज़ कर लेते हैंगे। सो यहाँ से मैंने एक टेम्पलेट चूज़ कर लिया प्रोफेशनल प्रोफाइल वाला। जैसे ही मैं इस पर टैप करूँगा ये जो टेम्पलेट है ये मेरा ओपन हो जाएगा। अब मैं आपको कुछ सेटिंग्स बताऊँगा, जैसे हम इसे कैसे कस्टमाइज़ करेंगे और भी कुछ ऑप्शंस बताऊँगा। तो सबसे पहले मैं आपको फॉर्मेटिंग के बारे में थोड़ा बता देता हूँ। फॉर्मेटिंग बेसिकली हम अपने टैक्स वगैरह को फॉर्मेट करते हैंगे। फॉर्मेटिंग के अंदर में आप अपने टैक्स का स्टाइल बदल सकते हैंगे। ये सारी चीज़ें फॉर्मेटिंग के अंदर में ही आती हैं। तो आप क्या करेंगे, जैसे आप किसी भी टेक्स्ट के ऑप्शन पर टैप करेंगे, अब यहाँ से आप डबल टैप करके इस टेक्स्ट को अपने अकॉर्डिंग में जो भी आप लिखना चाहे, कुछ ऐड करना चाहे, यहाँ से ऐड कर सकते हैंगे। और ये जो टेक्स्ट लिखा हुआ है इसको आप अपने हिसाब से बोल्ड कर सकते हैं या इटैलिक कर सकते हैं या अंडरलाइन कर सकते हैं सेलेक्ट करके। जब आप इसे सेलेक्ट कर लेंगे तो यहाँ से आप इसे बोल्ड कर सकते हैं या इटैलिक कर सकते हैं या अंडरलाइन कर सकते हैं। इसके अलावा यहाँ से आप इसे हाईलाइट भी कर सकते हैं। तो यहाँ से आपको ये कलर्स देखने को मिल जाते हैं। कलर सेलेक्ट करके आप इसका कलर भी चेंज कर सकते हैं अपने अकॉर्डिंग में।
Then इस ऑप्शंस को यूज़ करने के बाद में आप यहाँ से हमने फॉर्मेटिंग के ऑप्शन को देख लिया। अब इसके बाद में अगर आप चाहें यहाँ से कोई अगर आपको टेक्स्ट अपने आप से ऐड करना है तो नीचे ये टेक्स्ट का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, आप इस पर सिंपली टैप करेंगे तो एक नया टेक्स्ट ओपन हो जाएगा। आप यहाँ से कुछ भी आप लिख सकते हैं, ये टेक्स्ट आपका यहाँ पर आ जाएगा। अब मैंने आपको जो पहले ऑप्शंस बताए थे वो आप यूज़ कर सकते हैं। यहाँ साइड में आपको एक अलाइनमेंट का ऑप्शन देखने को मिलता है, आप अपने टेक्स्ट को कैसे अलाइन करना चाहते हैं, लेफ्ट अलाइन या मिडल अलाइन या फिर आप राइट अलाइन करना चाहते हैं या फिर जस्टिफाइड अलाइनमेंट। तो ये कुछ अलाइनमेंट के ऑप्शंस हैंगे। बेसिकली अपने टेक्स्ट को कहाँ रखना चाहते हैं फ्रेम में, सो ये ऑप्शंस भी आप एक्सप्लोर कर सकते हैं। साथ में बुलेट पॉइंट का भी ऑप्शन है, आप यहाँ से बुलेट पॉइंट्स में भी अपने टेक्स्ट को अगर आपको लिखना है तो यहाँ से बुलेट पॉइंट्स का भी ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। Then in options को एक्सप्लोर करने के बाद यहाँ पर आपको दूसरा ऑप्शन देखने को मिलता है इमेज का। अगर आपको कोई इमेज इंसर्ट करनी है इसमें, आप अपनी गैलरी से इमेज यहाँ से इंसर्ट कर सकते हैं या अपने कैमरा से भी यहाँ पर इंसर्ट कर सकते हैं इमेजेस को। जो भी इमेज इंसर्ट करनी है सिंपली उस पर टैप कर दें गैलरी में जाके और यहाँ से आपकी इमेज ओपन हो जाएगी। उसके बाद आप अपनी इमेज को अपनी ppt में इंसर्ट कर सकते हैं। Then उसके बाद में यहाँ से आपको तीसरा ऑप्शन जो देखने को मिलता है वो है शेप्स का। जैसे आप शेप्स के ऑप्शन पर टैप करेंगे आपको कई सारे शेप्स देखने को मिल जाएंगे। आपको यहाँ से बेसिक्स लेकर एडवांस तक सारे शेप्स में देखने को मिलेंगे। तो आप कोई सा भी जो शेप है आप पुट करना चाहते हैं आप उसमें सेलेक्ट करें और शेप आपका आ जाएगा। आप यहाँ से उस शेप को सेलेक्ट कर सकते हैं और अपने अकॉर्डिंग इस शेप का आप कलर अगर चेंज करना चाहें तो कलर भी चेंज कर सकते हैं। ये सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाएंगे। एंड इसके अलावा अगर आप अपनी शेप में बॉर्डर देना चाहते हैं तो वो भी आप बॉर्डर भी दे सकते हैं। और भी कई सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिल जाते हैं, आप इसे एक्सप्लोर करें। Then उसके बाद में आपको लाइंस का ऑप्शन देखने को मिलता है। जैसे आप अगर लाइन ड्रॉ करना चाहते हैं तो वो लाइंस भी आप यहाँ पर ड्रॉ कर सकते हैं। आपको basic line, elbow line and curve line, तीनों लाइंस आपको देखने को मिल जाती हैंगी। तो आप तीनों लाइन में से कोई सा भी एक लाइन सेलेक्ट करके यहाँ से अपने लाइव प्रेजेंटेशन में लाइंस भी ऐड कर सकते हैं। Then अब अगला जो ऑप्शन आपको देखने को मिलता है को टेबल का ऑप्शन है। अगर आपको टेबल इंसर्ट करनी है तो आपको सिंपली टेबल के ऑप्शन पर टैप कर देना है। एंड यहाँ से अब आपको क्या करना है, आपको रोज और कॉलम सेलेक्ट करनी है। आपको कितनी रो और कितनी कॉलम चाहिए। जैसे अगर हमें 4 रो चाहिए तो हम 4 रो सेलेक्ट करेंगे और 3 कॉलम, तो हमारी 4x3 की जो ये रो और कॉलम है टेबल बन जाएगी। अब इस टेबल को आप यहाँ पर रख सकते हैं। एंड इसके बाद का जो ऑप्शन आपको यहाँ देखने को मिलता है लेआउट का। अगर आप लेआउट अभी चेंज करना चाहते हैं, आप अपने पर्टिकुलर पेज का जो हमारा slides है इनका अगर लेआउट आपको चेंज करना है तो यहाँ से आप लेआउट ही चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए हमें कोई और लेआउट पसंद आ गया तो आप इस लेआउट को सेलेक्ट करेंगे तो आपका लेआउट कम्प्लीटली चेंज हो जाएगा। Then उसके बाद में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है चेंज थीम का। जो आप चेंज थीम के ऑप्शन पर टैप करेंगे तो यहाँ से आप अपने थीम को भी चेंज कर सकते हैं। अगर आपको वो थीम पसंद नहीं आ रही है तो आप दूसरी थीम भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे यहाँ से हमने ये थीम सेलेक्ट कर ली तो हमारी थीम भी कम्प्लीटली चेंज हो चुकी है। सो ये कुछ ऑप्शंस थे जिनको आप एक्सप्लोर करके अपना जो ppt है वो रेडी कर सकते हैं। जैसे हमारी 8 स्लाइड्स, अगर आपको एक और स्लाइड ऐड करनी है सिंपली आप इस वाले ऑप्शन पर टैप करेंगे तो आपकी एक और स्लाइड यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं।
Then इसके बाद में आपकी 9 स्लाइड्स हो जाएंगी। इन ऑप्शंस के अलावा भी आपको कई ऑप्शंस और देखने को मिलते हैं। जैसे आप इंसर्ट के ऑप्शन, आपको ये जो प्लस का आइकन दिख रहा है, आप इस पर सिंपली क्लिक करके कुछ भी आपको इंसर्ट करना है तो आप यहाँ पर सारे इंसर्ट का मेन्यू आ जाएगा, क्या क्या चीज़ें आप इंसर्ट कर सकते हैं, तो आपको यहाँ ऑप्शन देखने को मिल जाएंगे। तो आप ये सारी चीज़ें इंसर्ट कर सकते हैं इस प्लस के ऑप्शन पर टैप करके। और यहाँ पर अगर आप टैप करेंगे तो आपको एक कमेंट का ऑप्शन देखने को मिलता है। किसी इमेज में अगर आपको कुछ कमेंट लिखना है तो आप यहाँ पर कमेंट कर सकते हैं। तो आप कमेंट अपने रेफरेंस के लिए करते हैं। एंड उसके बाद आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है 3 डॉट्स का, आप सिंपली इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से आपको कई सारे ऑप्शन देखने को मिलता है। पहला होता है स्ट्रीम व्यू। जैसे आप स्ट्रीम व्यू पे क्लिक करेंगे आपके सामने एक कंप्लीट व्यू ओपन हो जाएगा स्लाइड का, जैसे ppt format में होता है। तो ये होता है स्लाइड व्यू। उसके बाद में आपको और जो दूसरा ऑप्शन देखने को मिलता है वो होता है चेंज थीम का, जो हम देख के आ चुके हैं। और व्यू गाइड्स का ऑप्शन है, अगर आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक सिमेट्री देखने को मिल जाएगी, एक गाइड, एक लाइन देखने को मिलेगी जिस जो सिमेट्री बनाती है। तो आप सिमेट्री मेजर कर सकते हैं इन लाइंस के थ्रू। एंड then उसके बाद में आपको यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलता है शो स्पीकर नोट्स। अगर आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो प्रेजेंटेशन देते वक्त आपको अपनी स्लाइड में क्या कहना है, क्या बोलना है, तो आप अपने रेफरेंस के लिए यहाँ पर वो लिख सकते हैं एज अ स्पीकर। उसके बाद में जब आप अपना प्रेजेंटेशन देंगे, ये जो आपको स्पीकर नोट्स हैं आप ही को देखने को मिलेंगे, तो आप इसे देख के जो भी आपको स्लाइड में बताना है आप बता सकते हैं। Then इसके बाद में आपको नीचे देखने को मिलता है मेक अ कॉपी। अगर आपको इसकी कॉपी बनानी है तो आप कॉपी भी बना सकते हैं। Then यहाँ से आप इसे अवेलेबल ऑफलाइन पर क्लिक करेंगे तो आपका ये ऑफलाइन सेव हो जाएगा। ऐसे मैं आपको बता दूं, जो आपका google slides है ये एक क्लाउड बेस्ड ऐप है, तो आप जो भी यहाँ पर एक्टिविटी परफॉर्म करते हैं वो सब क्लाउड में सेव होती रहती है। अगर आप इसे यहाँ से छोड़ के भी चले जाएंगे तो ये ऑटोमेटिकली सेव हो जाएगा, क्योंकि ये क्लाउड बेस्ड प्लेटफॉर्म है। और इसकी खास बात यह है, आप इसे अपने कहीं से भी किसी Mobile phone से एक्सेस कर सकते हैं। अगर आपके पास इस गूगल आईडी का लिंक अगर है, आपके पास आईडी पासवर्ड है, तो आप कहीं से भी इसे ओपन कर सकते हैं। सो ये क्लाउड के कुछ एडवांटेजेस होते हैं। आपको कोई भी एक्टिविटी आप इसमें परफॉर्म करेंगे तो ऑटोमेटिक सेव हो जाएगी। जैसे आप 3 डॉट्स पर क्लिक करेंगे, अब यहाँ से आपको एक ऑप्शन देखने को मिलता है शेयर एंड एक्सपोर्ट। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको कई सारे ऑप्शंस देखने को मिल रहे हैं। सबसे पहले आपको बता दूं, अगर आपको इसे सेव करना है तो सेव कैसे करेंगे। आपको सेव ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, सिंपली इस पर टैप करेंगे। अब यहाँ से आपके सामने कई सारे ऑप्शन हैं। जैसे आप अगर इसे पावर पॉइंट में सेव करना चाहें ppt format में तो उसमें कर सकते हैं। अगर आप पीडीएफ में करना चाहें तो पीडीएफ में भी कर सकते हैं। और भी कई सारे फॉर्मेट हैं, इनमें से कोई सा भी फॉर्मेट आपको पसंद आए तो आप उसमें इसे सेव कर सकते हैं। अब उसके अलावा अगर आपको इसे एज अ पीडीएफ एक्सपोर्ट करना है तो भी आपको यहाँ पर प्रिंट का ऑप्शन देखने को मिलता है। तो आप सिंपली प्रिंट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आप इसे प्रिंट कर सकते हैं एज अ पीडीएफ फॉर्मेट। और पीडीएफ का ऑप्शन वहाँ पर आपको सेव एस के वाले में भी, सेव एस में भी मिल जाता है। तो यहाँ से आपका सीधा डायरेक्ट पीडीएफ सेव हो जाएगा जैसे आप पीडीएफ वाले ऑप्शन पर टैप करेंगे। अब इसके अलावा मैं आपको एक फीचर और इसका बताना चाहूँगा जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। जैसे आपको ये शेयर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, शेयर वाले ऑप्शन पे आप जब टैप करेंगे तो यहाँ से आप क्या कर सकते हैं, आप आप अपने फ्रेंड्स को या फिर अपने टीचर या फिर अपनी फैकल्टी या लेक्चरर किसी को भी आप यहाँ पर ऐड कर सकते हैं एज अ कमेंटेटर या फिर as a editor, as a viewer. अगर आपका एक कोलैबोरेटिव प्रोजेक्ट है अपने दोस्त के साथ में, अपने फ्रेंड के साथ में, तो आप क्या कर सकते हैं, आप उसे भी यहाँ पर ऐड कर सकते हैं। फिर जो भी आप प्रेजेंटेशन बनाएंगे आप दोनों मिलके उसको रेक्टिफाई कर सकते हैं अगर आपको कुछ उसमें एरर लगता है। सो दो लोग मिलके कोलैबोरेट कर सकते हैं। ये इसका बेसिक बहुत ही मतलब आप कह सकते हैं बहुत यूज़फुल फीचर है इसका। सो जैसे हम यहाँ से आपको सिंपली क्या करना है, उसकी ईमेल आईडी डालनी है। जब आप अपने दोस्त की ईमेल आईडी डालेंगे तो यहाँ से आप उसको परमिशन दे सकते हैं, आप उसे एज अ एडिटर या कमेंटेटर या व्यूअर, इन तीनों में से कोई सा भी आप उसको एक्सेस दे सकते हैं। तो अगर आप उसे एडिटर का ऑप्शन देते हैं तो वो आपके slides को एडिट कर सकता है, उसको देख सकता है, उसमें क्या प्रॉब्लम्स है आपको उसको रेक्टिफाई कर सकता है। Then इसके बाद में ये जो ऑप्शन है शेयर वाला, ये मैंने आपको बता दिया। इसके बाद में आपको जितने भी ऑप्शन हैं इसके मेन ऑप्शन हैं वो मैंने आपको सारे ऑप्शंस बता दिए हैं। आप किस तरीके से सेव करेंगे ये भी मैंने आपको बता दिया। अब यहाँ एक ऑप्शन आपको और देखने को मिलता है, प्ले वाला ऑप्शन। जैसे आप प्ले वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो आपको सामने तीन ऑप्शन देखने को मिलता है, present on this device, present to a meeting. अगर आपको किसी मीटिंग में पर्टिकुलर इस प्रेजेंटेशन को ओपन करना है तो आप सिंपली प्लस के ऑप्शन पर टाइप करेंगे, यहाँ से आपको मीटिंग आईडी डाल देनी है, जो भी आपकी जूम मीटिंग आईडी है या गूगल मीट आईडी है वो यहाँ से आप डाल देंगे तो आप ज्वाइन करके इस मीटिंग को प्रेजेंट कर सकते हैं, आपका जो भी मीटिंग चल रहा हो। एंड उसके अलावा जो आपको ये शेड्यूल मीटिंग ऑप्शन दिख रहा है, आप अपनी मीटिंग को शेड्यूल भी कर सकते हैं। शेड्यूल डेट पे आप कैलेंडर से, गूगल कैलेंडर से इसे शेड्यूल कर देंगे तो आप वहाँ से फिर आपकी मीटिंग जो है वो हो जाएगी।
ये तो बाबू ऐसा दिए दे दिए 5 रुपये बहुत पार मारे। ये तो नारा था।
Then उसके बाद में अब आपको ये जो तीसरा ऑप्शन देखने को मिल रहा है प्रेजेंट ऑन this device, आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपको परमिशन ग्रांट करनी है। उसके बाद में जो आपकी प्रेजेंटेशन है वो आपके डिवाइस में ओपन हो जाएगी और वो प्ले होने लगेगी। सो ये कुछ मेथड्स हैं, आप जैसे ही इस पर प्ले करेंगे तो ये प्ले होने लगेगी। आप क्या कर सकते हैं, अगर आप गूगल जूम या फिर गूगल मीट पे आप प्रेजेंटेशन दे रहे हैं तो आपको सिंपली क्या करना है, अपनी स्क्रीन को शेयर करना है, यहाँ से आके अपनी प्रेजेंटेशन ओपन कर लेनी है, फिर आपकी प्रेजेंटेशन जो है वो चालू हो जाएगी। फिर आप स्लाइड बाय स्लाइड इसे बढ़ा सकते हैं। सो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आई हो। ये कंप्लीट ट्यूटोरियल था। इसी तरह के और वीडियोस पाने के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, stay tuned.